नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे नाटक किसे कहते हैं और नाटक की विशेषताएं। दोस्तों, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले वीडियो। चलिए शुरू करते हैं, नाटक किसे कहते हैं। नाटक शब्द की व्युत्पत्ति पाणिनि ने नट धातु से मानी है। किससे मानी है? नट धातु से। किसने मानी है? पाणिनि ने। और बेवर का कहना है कि नट धातु नृत्य धातु का विकृत रूप है। पाणिनि कहते हैं कि नाटक की उत्पत्ति नट धातु से हुई है, जबकि बेवर कहते हैं कि जो नट धातु है वो नृत्य धातु का विकृत रूप है। परंतु ऋग्वेद में नट और नृत्य दोनों धातुओं का प्रयोग मिलता है। नट नृत्य का विकृत रूप नहीं माना जा सकता। क्यों? क्योंकि ऋग्वेद में दोनों ही धातुएं मिलती हैं, तो इसीलिए नट को नृत्य का विकृत रूप नहीं माना जा सकता। नृत्य नाट्य का एक अंग हो सकता है, परंतु नाट्य नहीं। कहते हैं कि जो नृत्य है वो नाटक का एक अंग है, लेकिन संपूर्ण नाटक नहीं है। नाटक में नृत्य के साथ साथ अभिनय भी होता है। नाटक अन्य सभी विधाओं से कहीं अधिक प्रभाव उत्पादक, मनोरंजक एवं आनंददायक होते हैं। दोस्तों, जब आप नाटक देखने जाते हैं तो आपको क्या मिलता है? मनोरंजन मिलता है, आनंद आता है और नाटकों का प्रभाव आप पर पड़ता है। नाटक एक ऐसी अभिनय परक विधा है जिसमें संपूर्ण मानव जीवन का रोचक एवं कौतूहलपूर्ण वर्णन होता है। इसमें क्या होता है? संपूर्ण मानव जीवन का रोचक एवं कौतूहलपूर्ण वर्णन किया जाता है। नाटक में अनुकरण एवं अभिनय की प्रमुखता होती है। यह एक ऐसा साहित्य रूप है जिसमें रंगमंच पर पात्रों के द्वारा किसी कथा का प्रदर्शन होता है। इसमें क्या होता है? रंगमंच पर पात्रों के द्वारा कथा को दर्शाया जाता है, दिखाया जाता है। यह प्रदर्शन संवाद, नृत्य, गीत आदि के माध्यम से किया जाता है। अंग्रेजी में नाटक के लिए ड्रामा शब्द का प्रयोग मिलता है। पाश्चात्य नाटक में कार्य की प्रमुखता होती है। याद रखिए, पाश्चात्य जो नाटक होते हैं उनमें कार्य की प्रमुखता होती है, जबकि भारतीय नाटकों में अभिनय एवं रस पर बल दिया जाता है। नाटक के लक्षण प्रस्तुत करने हेतु कुछ विद्वानों द्वारा दी गई नाटक की परिभाषाएं देना आवश्यक है। देखिए, आचार्य विश्वनाथ ने नाटक की परिभाषा देते हुए कहा है, नाटक की कथा लोक प्रसिद्ध हो। याद रखिए, नाटक की कथा कैसी होनी चाहिए? लोक प्रसिद्ध हो, उसमें पांच संधियों का समन्वय हो, अनेक प्रकार के ऐश्वर्यों का वर्णन हो, तथा पाँच से लेकर दस तक अंक हो। कितने अंक हो? पाँच से लेकर दस तक अंक होने चाहिए। उसका नायक लोक प्रसिद्ध धीरो उदात्त चरित्र वाला देवता या राज ऋषि हो तथा उसमें श्रृंगार, वीर और करुण में से कोई एक रस प्रधान हो। अब देखिए कितनी बातें इसमें बताई गई हैं कि नाटक की कथा लोक प्रसिद्ध होनी चाहिए, पांच संधियों का समन्वय होना चाहिए, उसमें कई प्रकार के ऐश्वर्यों का वर्णन भी होना चाहिए, पाँच से दस अंक होने चाहिए। जो नायक है वो साधारण नहीं होना चाहिए, लोक प्रसिद्ध धीरो उदात्त चरित्र वाला देवता या राजऋषि हो। श्रृंगार, वीर, करुणा में से किसी एक रस की प्रधानता होनी चाहिए। अगली परिभाषा है अभिनव गुप्त की। वे कहते हैं नाटक वह दृश्य है जो प्रत्यक्ष, कल्पना एवं अध्यवसाय का विषय बन सर्वसाधारण को आनंदो उपलब्धि प्रदान करता है। अब बात करते हैं नाटक की विशेषताएं कौन-कौन सी है। नाटक में एक मुख्य कथा या प्रासंगिक कथा, गौण कथाएं भी कह सकते हैं। कहते हैं कि नाटक में एक मुख्य कथा होती है जिसके साथ-साथ अन्य प्रासंगिक कथाएं भी होती हैं। एक मुख्य कथा होगी और कई गौण कथाएं उसके साथ-साथ नाटक में चलेंगी। नाटक का कथानक लोक प्रसिद्ध होता है। नाटक का कथानक लोक प्रसिद्ध होना चाहिए। लोक प्रसिद्ध कथानक दर्शकों का ध्यान आकर्षित कर, आकृष्ट करता है और अधिक से अधिक लोग नाटक पढ़ने व देखते हैं। देखिए, जो नाटक की लोक प्रसिद्ध कथा होती है वह लोगों को अपनी तरफ आकृष्ट करती है कि वे नाटक देखें या पढ़ें। नायक धीरो उदात्त देवता या राजपुरुष होता है। नाटक का नायक कोई साधारण मानव न होकर धीरो उदात्त देवता या कोई राजपुरुष होता है जो दर्शकों व पाठकों के मन पर गहरा प्रभाव डालता है। अंक, नाटक में एक अंक न होकर अनेक अंक होते हैं, पाँच से लेकर दस अंक हो सकते हैं। रस, नाटक में श्रृंगार, वीर, वीर या करुण रस की प्रधानता होती है। इनमें से कोई भी एक रस नाटक में प्रधान होता है। समय, स्थान, घटना पर बल नहीं। नाटक में समय, स्थान और घटना पर विशेष बल नहीं दिया जाता। दृश्य काव्य का विस्तृत रूप। नाटक जो है वो दृश्य काव्य का विस्तृत रूप है। अनेक घटनाएं, नाटक में अनेक घटनाएं होती हैं। रंगमंच पर अभिनय, नाटक को रंगमंच पर अभिनय के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। नाटक में नाटकीय संधियों, कार्य अवस्थाओं एवं अर्थ प्रकृतियों की योजना होती है। नाटक धर्म, काम, अर्थ का प्रदाता होता है। ये है नाटक की विशेषताएं। नाटक जो है वो उच्च वर्ग के शिक्षित लोगों के साथ साथ निम्न वर्ग के अशिक्षितों के लिए भी होता है। इसीलिए नाटक का कथानक लोक प्रसिद्ध होना अनिवार्य है। जो प्रसिद्ध नाटक होता है, कथानक होता है, वह आसानी से समझ आ जाता है। इसीलिए अशिक्षित और शिक्षित दोनों ही उसे देखकर मनोरंजन और आनंद लेते हैं। नाटक मानव जीवन की सजीव प्रतिलिपि है।
नाटक में हमारी सुरुचि, कुरुचि, उत्थान, पतन, सुचिता, असुचिता, सफलता, असफलता सब कुछ प्रतिबिंबित होता है। नाटक जो है वो हमारे मानव जीवन का ही प्रतिलिपि होती है, सजीव प्रतिलिपि। उसमें हमारी रुचियां भी होती हैं, कुरुचियाँ भी होती हैं, हमारा जो उत्थान पतन होता है, सफलता असफलता सभी कुछ उसमें दिखाया जाता है। नाटक में युगीन समस्याओं का चित्रण करते हुए उनका समाधान देने का प्रयास किया जाता है। मानव जीवन की सजीव झांकी जैसी नाटक में दिखाई देती है वैसी अन्यत्र नहीं। तो देखा आपने दोस्तों, नाटक की विशेषताएं क्या क्या हैं। नाटक का जो कथानक होता है वो प्रसिद्ध कथानक होना चाहिए। श्रृंगार, वीर, करुण रस में से किसी एक रस की प्रधानता होनी चाहिए। पाँच से दस अंक होने चाहिए। नायक जो है वीर, धीरो, उदात्त, राजऋषि होना चाहिए। इस तरह की कई विशेषताएं आपने इसमें पढ़ी। फिर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।